नमस्कार, न्यूज़ क्लिक पे आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं कोविड के बारे में, कोविड-19 की इस वक्त क्या स्थिति है और हमारी क्या स्थिति है। सत्यजीत, अगर पिक्चर्स देखें, ग्राफ देखें जिसे कहते हैं, तो ग्राफ में पहले हिंदुस्तान के बारे में बात करते हैं। अब लग रहा है कि सचमुच ज़्यादातर प्रांतों में ग्राफ नीचे आ रही है और ये केरल की भी जहाँ पर अभी भी कुछ संख्या ज़्यादा है दूसरों के अपेक्षा में, वहाँ भी ग्राफ काफ़ी नीचे आ चुका है। तो ये देखते हुए हम कह सकते हैं कि यहाँ पर से तो लगता है इस वक्त कोविड-19 के दौर ख़त्म हो रहा है या कम कम होता जा रहा है। भविष्य के बारे में कुछ नहीं कह सकते अभी। और दुनिया के बारे में अगर देखें तो अभी भी वो हालत नहीं है। अभी भी कुछ मुल्क है, जर्मनी है, फ्रांस है, रूस है, जहाँ पर संख्या अभी भी काफ़ी है। नए केसेस की संख्या अभी भी लाख के पास आसपास जा रहे हैं। तो ये देखते हुए हमने जो पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि कुछ जगहों पे पहले, कुछ जगहों पे बाद इसकी ग्राफ ऊपर नीचे होता है, पर ज़्यादातर जगहों से जहाँ ग्राफ पहले ऊपर गया है अब काफ़ी नीचे आ गया है और काफ़ी जल्दी ही एक हिसाब से नीचे आया है और ज़्यादा इसमें मौतें नहीं हुई है। तो ये पिक्चर अभी भी यही है, कह सकते हैं।
बिल्कुल प्रबीर, और इसमें गौर करने वाली दो बातें मैं दर्शकों को याद दिलाऊंगा। पहली तो जैसा कि आपने कहा कि इस बार हालांकि बीमार लोगों के आंकड़े बहुत ज्यादा थे दिसंबर जनवरी में दुनिया भर के कई मुल्कों में, लेकिन गंभीर रूप से बीमार लोगों के या तो मृतकों के आंकड़े उसकी तुलना में, बीमार लोगों के आंकड़ों की तुलना में बहुत कम थे। ये हुई एक बात। दूसरी बात ये कि इस रिलेशन, इस कोरिलेशन का वास्ता टीकाकरण से जुड़ता है। जितने आंकड़े सामने आए हैं वो सब कहते हैं कि पुराने दो साल पुराने विषाणु के आधार पर बने हुए टीकों से आज की ओमिक्रॉन नस्ल से तैयार होने वाली, निर्माण होने वाली गंभीर बीमारी से सुरक्षा अच्छी खासी मिलती है।
तो एक तरीके से पिछले दो तीन महीनों का जो अनुभव सामने आया है दुनिया के, वो ये है कि टीके बिल्कुल उस नुकीलेपन से इस नस्ल को लेकर ना भी हो, तब भी काफी असरदार होते हैं। तो एक तरीके से टीकाकरण को लेकर जो नीतियां बनानी चाहिए सरकारों ने, इसमें इस अनुभव का बहुत बड़ा योगदान है।
ये आपने ये आपने जो कहा, बड़ी अच्छी बात है कि टीकाकरण के दो पहलू है। एक कि टीकाकरण जिनका हुआ है दो साल पुराने वायरस के नस्ल से, वो आज भी कारगर है, ख़ास तौर से सीरियस बीमारी मौत से बचाने के लिए। और इस तरह के आंकड़े इस बार जो है काफ़ी साफ है, इस पे कोई और इस पे कोई बहस की बात नहीं, ये आंकड़े साफ हैं। और ख़ास तौर से ऐसे देशों में जहाँ पर एक एंटी वैक्सर दौड़ चला है जैसे अमेरिका में, तो वहाँ पर भी ये आंकड़े साफ हैं। पर दूसरी बात आपने जो कहा, एक इसकी अहमियत ये है कि पुराने नस्ल से बने वैक्सीन भी कारगर होने का मतलब कि अभी इस नस्ल से एक ताज़ा ताज़ा वैक्सीन बनाने की इतनी ज़रूरत नहीं है। और ख़ास तौर से अभी कुछ जो रिजल्ट्स आए हैं कि ओमिक्रॉन स्पेसिफिक वैक्सीन और पुराने नस्ल से बनने वाले वैक्सीन में खास फ़र्क नहीं नज़र आ रहा है ये बीमारी रोकने के लिए। तो क्या इससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं इतनी बड़ी बात नहीं है थोड़ा पुराना वैक्सीन हो ना हो?
इतनी जितनी बड़ी बात प्रवीर आपने कही, उतनी पक्के तरीके से कहना मेरी समझ में थोड़ा मुश्किल है। उसकी वजह ये है कि ओमिक्रॉन नस्ल की जो खास वैक्सीन अभी बतौर प्रायोगिक स्वरूप में बनी है, उसकी जो जांचें हुई है वो बड़ी प्राथमिक जांचें हैं। अलबत्ता आप जो कह रहे हैं उस तरीके के नतीजे उन जांचों में से निकल रहे हैं सही, लेकिन फिर भी नतीजे बड़े प्राथमिक है। मैं सिर्फ ये कहूंगा कि उन नतीजों से ये नहीं साबित होता कि ओमिक्रॉन की खास वैक्सीन लेकर इसकी कोई गारंटी नहीं है कि सारी नस्लों के खिलाफ अच्छी खासी सुरक्षा हासिल होगी। इसका वास्ता एक साल पहले भर के कुछ नतीजों के साथ जोड़ रहा हूं मैं। तब साउथ अफ्रीकाई वैज्ञानिकों ने यह कहा था कि उन्होंने जब ऐसे जानवरों में प्रयोग करके प्राथमिक नतीजे डेल्टा नस्ल को लेकर निकाले थे, तो उसके नतीजे कुछ हद तक अलग थे। वो नतीजे ये थे कि डेल्टा नस्ल को लेकर अगर टीका बनाए तो उस वो टीका जिन जानवरों को दिया जाता था उनके खून में डेल्टा के खिलाफ और 2020 वाली वायरस की नस्लों के खिलाफ अच्छी खासी सुरक्षा बनती थी एंटीबॉडीज के स्तर पर। ओमिक्रॉन को लेकर वैसे नतीजे इतने अच्छे खासे सामने नहीं आ रहे जो जो कि आप जिक्र कर रहे हैं। लेकिन क्या इस तरीके के नतीजे जब मानवीय जांचें होंगी उसमें वो बिल्कुल वैसे ही दिखेंगे ना दिखेंगे, कहना मुश्किल है। लेकिन इसके आधार पर जो कि पहली बात आपने कही उसी को मैं दोहराऊंगा कि एक और वायरस की उभरती हुई नस्लों पर नजर रखनी चाहिए, दूसरी ओर इन नस्लों को सावधानी से, सतर्कता से टीका निर्माण पर और नए-नए टीकों के निर्माण को के प्रयत्नों से किस तरीके से जोड़े, इसका, इसकी एक वैज्ञानिक चौखट, इसका एक वैज्ञानिक ढांचा होना चाहिए। और अगर इस तरीके की सोच जो सार्वजनिक स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से है, इस तरीके की सोच रख के इन अलग-अलग प्रयासों को साथ जोड़ना है एक वैश्विक स्तर पे, तो कंपनियों के हाथ टीका निर्माण और उसकी दिशाएं छोड़ने से शायद बात ना बने, ये हमने सबने सोचने वाली बात।
तो आप जो कह रहे हैं, जो हम पहले भी जिक्र कर चुके हैं कि टीकाकरण पब्लिक हेल्थ इशू है, मुनाफे के दृष्टिकोण से सिर्फ देखेंगे जो कंपनियां करती है तो वो पब्लिक हेल्थ के हिसाब से मुनासिब नहीं होगा, ये तर्क निकल के आता है। यार ये ये बात हम कई बार जिक्र कर चुके हैं, क्योंकि फाइज़र, Moderna, उनको तो मुनाफे से मतलब है और वो साफ है, उनको इतनी बड़ी मुनाफा कभी भी इन कंपनियों के इतिहास में नहीं मिला। फाइज़र तो पुरानी कंपनी है, Moderna तो को पहली बार उनको मुनाफा ही मिल रहा है, तो ये तो होना ही है। पर 30 बिलियन 40 बिलियन डॉलर की मुनाफा होने की संभावना है, वो सामने आ रही है। और WHO का भी इस बात पे बैठक हो रहा है, टेक्नोलॉजी वैक्सीन की कैसे दूसरे देशों में दिया जा सकता। अभी भी इसमें हालत जो है लगभग वही है, और जो आप पहले भी चर्चा कर चुके हैं, आप बता चुके हैं हमें कि इसमें mRNA Vaccines को पुश किया जा रहा है, जो कि बड़े पैमाने पे दुनिया की गरीब मुल्कों में कामयाब इसलिए नहीं होगा कि हमारे पास कोल्ड चेन नहीं होगा।
और मुनाफे के दृष्टिकोण से इनको पुश किया जा रहा है। साउथ अफ्रीका में भी अभी उसका एक नोड बनने की बात हो रही है जिसमें बिल गेट्स वगैरह का इनकी पैसा उसमें जाएगी पब्लिक हेल्थ के नाम पे। पर पब्लिक हेल्थ के नाम पे एक प्राइवेट मोटिव भी इसमें दिखाई पड़ रहा है। तो आपके हिसाब से हमें, आपने जो कहा कि पब्लिक हेल्थ के नज़रिए से देखना चाहिए, तो उसमें हमको देशों के स्तर पे, अंतर्राष्ट्रीय जो हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन उनके स्तर पे क्या करना चाहिए?
दो तीन बातों की ओर ध्यान देना चाहूंगा मैं। एक तो बात यह है कि अपन कहते आए हैं, मैं कहते आया हूं, मेरे कई वैज्ञानिक मित्र कहते आए हैं, आप जैसे कई लोग कहते आए हैं सार्वजनिक संभाषणों में कि mRNA वैक्सीन के लिए जो अल्ट्रा कोल्ड चेन टेक्नोलॉजी की जरूरत है, अल्ट्रा कोल्ड चेन टेक्नोलॉजी की डिस्ट्रीब्यूशन में जरूरत है, वितरण में जरूरत है, वो तो गरीब देशों में मुमकिन है ही नहीं। तो उसमें दो सवाल उठते हैं। पहला सवाल ये है कि एक और लोग कहते हैं कि Moderna और फाइजर के मुनाफे Astrazenca या चीनी कंपनियों के या जॉनसन एंड जॉनसन के या रूसी कंपनियों के तुलना में बहुत ज्यादा है। तो उसके बारे में सोचे तो उसकी वजह यह है कि Moderna और फाइजर के टीके बड़ी-बड़ी कीमतों में साठ सत्तर पचहत्तर फीसदी जो वितरण हुआ है वो अमीर देशों में हुआ है, गरीब देशों में बहुत ही कम। उसमें भी COVAX जैसी जो WHO की एक व्यवस्था है जिसके मार्फत गरीब देशों तक टीके पहुंचे, उसमें तो फाइजर और Moderna के mRNA Vaccines का योगदान ना के बराबर ही है। और उसमें कारण ये दे सकते हैं कि भैया टेक्नोलॉजी तो वो उन देशों की वितरण व्यवस्थाएं झेल नहीं पाएंगी, तो देने से क्या फायदा। ये हुई एक बात। दूसरी ओर AstraZeneca, Sputnik, Sinopharm, Sinovac, Johnson Johnson, ये जो कंपनियां हैं जिन्होंने और तरीके तरीकों से टीके बनाए, बगैर mRNA टेक्नोलॉजी के टीके बनाए, जिसके लिए सिर्फ रेफ्रिजरेशन वाल, वाली ठंडक काफी है वितरण के दौरान, तो उन्होंने किसी हद तक COVAX को भी WHO के और COVAX के अलावा भी गरीब देशों में कुछ हद तक वितरण किया हुआ है। तो एक, एक तरीके से ये जो टेक्नोलॉजी में फर्क है, इसका फायदा लेके इसके पीछे छुप के मुनाफेखोरी की जा रही है फाइजर जैसी कंपनियों की। ये मैं क्यों कह रहा हूं? ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि यहां भारत में, मैं जहां बैठा हूं शहर में, पुणे में, वहां कंपनी है, छोटी कंपनी, भारतीय कंपनी, उसका नाम है जेनोवा बायोफार्मा। जेनोवा बायोफार्मा पिछले साल डेढ़ साल से एक mRNA वैक्सीन बना रही है कोविड की। अभी तक अच्छी खासी बनी नहीं, उसकी रफ्तार कम क्यों है वो सब अलग बातें हैं, उनको कितने पैसे मिलते हैं, कहां से मिलते हैं, वगैरह वगैरह के सवाल है उसमें। लेकिन उनकी जो तकनीक है, उनकी जो टेक्नोलॉजी है, वो एक और mRNA बनानी चाहिए, एक और mRNA को ढकने के लिए एक वसा की, लिपिड की नैनो पार्टिकल बननी चाहिए, जो फाइजर की वैक्सीन में बनी है, जो Moderna की वैक्सीन में बनी है, जिसकी वजह से mRNA शरीर की कोशिकाओं के अंदर जाके कारगर हो सकता है। तो उन्होंने जो लिपिड नैनोपार्टिकल टेक्नोलॉजी ली है, अच्छा, उन्होंने ईजाद नहीं की हिंदुस्तान में, उन्होंने अमेरिकाई पब्लिक गुड संस्थानों से ली हुई है, नॉन प्रॉफिट संस्थानों से ली हुई है, और वो technology ultra cold chain dependency नहीं दिखाती। तो सवाल यूं उठता है कि इसका मतलब ये कि ऐसा कोई सृष्टि नियम नहीं है कि mRNA टेक्नोलॉजी के लिए अल्ट्रा कोल्ड टेक्नोलॉजी चाहिए ही चाहिए। तो सवाल उठता है कि फाइजर Moderna ने पिछले अब सवा साल हो गया उनकी, उनके टीके को, टीकों को इजाजत मिल के, यानी कि दो साल से ज्यादा हो गए उनके टीकों की जांचें शुरू हो गई। इजाजत मिलने से पहले ही फाइजर के सर्वे सर्वा ने बात कही थी एक साक्षात्कार में कि हम ता, तापमान को लेकर कि कितनी ठंडक जरूरी है, इस सवाल को लेकर काफी कुछ खोज कर रहे हैं और उसके नतीजे जल्द ही बताएंगे। उस कही को डेढ़ साल हो गया, अभी तक कोई नतीजे नहीं आए। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं अपने दर्शकों से कि सोचिएगा कि जब तक अमीर देशों से ढेरों मुनाफेखोरी की संभावना है, तब तक टेक्नोलॉजी में बदलाव की कोई जरूरत मुनाफेखोर कंपनियां मानती नहीं है। ये जो विज्ञान, तंत्र विज्ञान और बाजार के एक दूसरे से काफी पेचीदा जोड़ है, इनको हम लोगों ने समझना चाहिए जब हम इन मुद्दों को लेकर सोचते हैं और जब हम इन मुद्दों को लेकर अपनी सरकार से मांगे करते हैं।
अहम बात है ये भी, क्या कोल्ड चेन इसीलिए रखा जा रहा है एक हिसाब से मार्केट प्रोटेक्शन के लिए, ताकि सस्ता वैक्सीन बने ना, और सस्ता mRNA वैक्सीन अगर बन जाएगी तब उनके मार्केट में बड़ा खतरा पैदा होने के लिए होने की संभावना है। तो मार्केट प्रोटेक्शन के लिए भी कोल्ड चेन का हो सकता है, वो रखना चाहते हैं ताकि उनकी मार्केट सुरक्षित रहे। हो सकता है ये कॉन्स्पिरेसी थियरी लगता हो, पर सवाल आपने जो छेड़ा है बहुत अहम अहमियत रखती है, क्योंकि टेक्नोलॉजी के हिसाब से इतनी ठंडक न हो, इसके लिए जो रिसर्च चाहिए इतना कठिन नहीं है। जो आपने कहा वो लिपिड की स्किन को कम टेम्परेचर में कितना कम टेम्परेचर करना है नहीं करना है सुरक्षा के लिए, वो अगर देखी जाए तो आपके बात से साफ है इतना कॉम्प्लेक्स टेक्नोलॉजी नहीं है जो कि mRNA वैक्सीन पैदा करने के लिए चाहिए। तो ये इन सवालों को हम यहीं पर छोड़ते हैं आज। अब जो है ये बात COVID-19 की जो पैंडेमिक है, इस अब इस बात पे आएगी, इसको रोकने के लिए भविष्य में पब्लिक हेल्थ में क्या-क्या पदक्षेप हमें लेना चाहिए, दुनिया के सबको वैक्सीन दिलाने के लिए, वैक्सीन को सस्ता करने के लिए, और सही वैक्सीन को कैसे इंजीनियर कर सकते हैं ताकि mRNA जैसे वैक्सीन को भी इस तरह की कोल्ड चेन नहीं चाहिए। इन चर्चों में अगले बार हम आएंगे और उसके साथ साथ WHO में जो बहस चल रही है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स लेके, इस हफ्ते के बाद इसके बारे में भी हम बातचीत करेंगे। धन्यवाद सत्यजीत हमारे साथ होने के लिए और हमारे दर्शकों को हमारे साथ होने के लिए। हमारे साइट पे ज़रूर आइएगा और हमारे वीडियोस देखिएगा।